पांच साल में यूपी में आई 4.41 लाख करोड़ की नई निवेश परियोजनाएं। एमएसएमई निर्यात संवर्धन परिषद ने जैविक खाद्य उत्पादकों और विपणन एजेंसियों के परिसंघ के साथ संयुक्त रूप से किए गए अध्ययन को जारी किया है। अध्ययन में बताया गया है कि साल 2018-19 और 2022-23 के बीच उत्तर प्रदेश में 4.41 लाख करोड़ की नई निवेश परियोजनाएं आई। परिषद के अध्यक्ष डॉक्टर डीएस रावत ने बताया कि इनमें से तकरीबन पौने तीन लाख करोड़ रुपए की परियोजनाएं पूरी भी हो गई हैं। अध्ययन के आंकड़ों के मुताबिक साल 2018-19 से 2022-23 के बीच निजी क्षेत्र द्वारा निवेश परियोजनाएं 2 लाख करोड़ रुपए की थी, जिनमें से बानवे हजार चार सौ अठहत्तर करोड़ रुपए की पूर्ण परियोजनाएं थीं। 2022-23 में बकाया कुल निवेश परियोजनाएं 6.81 लाख करोड़ रुपए की थी। इनमें से 3.97 तकरीबन 4 लाख करोड़ रुपए की परियोजनाओं में काम चल रहा है। साल 2022-23 में निजी क्षेत्र द्वारा नई निवेश परियोजनाओं में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है। 2022-23 के दौरान बैंकों द्वारा कुल कर्ज में भी वृद्धि हुई है। इस दौरान कुल बैंक ऋण 7.55 लाख करोड़ रुपए था, जबकि 2021-22 में ये 6.46 लाख करोड़ रुपए था। रिपोर्ट के मुताबिक देश के एमएसएमई सेक्टर में 14.20% हिस्सेदारी यूपी की है, जो सबसे ज्यादा है। राज्य में 15 औद्योगिक क्षेत्र, 12 विशेष पार्क, 4 विकास केंद्र शामिल हैं। अध्ययन में कहा गया है कि ग्रेटर नोएडा, नोएडा बेल्ट देश में मोबाइल के निर्माण में 40% से ज्यादा का योगदान दे रहा है।